आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ इस तरह के से चलते रहेंगे लाश्ट टमबर है 999, 999 भी डिविजिबल नहीं है और जो लाश्ट टमबर है हमारे पर 996 जो डिविजिबल है अब हम देखना है कि यह जो सीक्वेंस हमने लिखा है यह सीक्वेंस किस फॉर्म में है तो देखें फर्स्ट टम है हमारे पर 102 तो यह हो जाएगा और लाश्ट टम है अन याट इस 996 एक और हर टर्म के बीच के जो डिफरेंस है वो सेम है तो उसको हम बोल सकते है कॉमन डिफरेंस याट इस 6 एक है तो इस टाइप के, जो प्रोकरेशन कंखा आ चाना जाता है उसको हम बोलते है अर्थमाटिक क्रोकरेशन क्योंकि इसमाएट कॉमन डिफरेंस है वह सेम है हर टर्म के लिए तो हम यहाँ ao यांँ योज़ कर सकते है अर्थमाटिक प्रोकरेशन याँ आझ AP के N term का formula, अब वो होता है, AN equal to A plus N minus 1 into D, value substitute करेंगे, so AN यहनी last term है, 996 is equal to A first term 102 plus N minus 1 into 6, so 996 में सब 102 substitute करेंगे, so that is 894 is equal to N minus 1 into 6, तो यहांसे N minus 1 की value आ जाएगी, N minus 1 equal to 894 divided by 6, which is equal to 149, ठेक है, N minus 1 की value आ गई, so this gives N is equal to 149 plus 1, that is 150, यानि कि टोटल ऐसे 150 नमबर से हैं, थिरी डिरिट के, जो 6 से exactly divisible है, so correct option is B option. Classics to 12 से लेके, need IIT जेही, means और advanced के level ता 10 million से जादा students का भरोसा, आज राउन्लोट के ले doubt net आप, या whatsapp कीजिए अपने doubts, 84444 पर.